आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर दिनेश कंसल, जो कि स्त्री रोग विशेषज्ञ और डायरेक्टर हैं बीएल कपूर हॉस्पिटल में। आज हम बात करते हैं लड़कियों से रिलेटेड, महिलाओं से रिलेटेड, उनकी हेल्थ और प्रेगनेंसी से रिलेटेड आखिर किन समस्याओं का उनको सामना करना पड़ रहा है। मैम, आजकल टीनेजर्स की बात करें, लड़कियों की बात करें, किस तरीके से आप एड्रेस करना चाहेंगी? आजकल लाइफस्टाइल बहुत ज़्यादा बदल चुकी है, कई सारी समस्याओं का सामना उनको टीनेजर्स एज में ही देखने को मिलता है, किस तरीके से ध्यान रखा जाए?
आई थिंक आज का लाइफ पहले से ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। हमारे टाइम सिंपल था, आईटी नहीं था, कोई जो आजकल स्मार्टफोन्स हैं वो सब नहीं थे। और अब जो है कंपटीशन ज़्यादा है, अपॉर्चुनिटीज़ के साथ साथ कंपटीशन इतना ज़्यादा हो गया है, everybody can dream up to the you can say sky is the limit for everybody. So I think काफ़ी चीज़ें स्ट्रेस जनरेटेड हैं, काफ़ी लाइफस्टाइल जनरेटेड है। हमारा लाइफ इतना सिंपल हो गया है, हर चीज़ आप क्लिक करो घर में स्विगी भेज देगा, जोमेटो भेज देगा, तो उससे लाइफस्टाइल डिसीज़ेस हमारी बढ़ती जा रही हैं, चाहे वो टीनेजर्स हों चाहे बाद की बाद की लाइक you know as है, फर्दर एज पे। सो uh, एक जो सबसे कॉमन चीज़ हम आजकल देखते हैं वो है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन डिसीज़, जो छोटी छोटी सिस्ट हो जाती हैं बच्चों के। And I think I can say eighty percent of the girls have it, because parents भी बोलते हैं बच्चे आराम से बैठो, पढ़ो पढ़ो पढ़ो, तो एज ए रिज़ल्ट उनका चलना फिरना बिल्कुल नहीं है। अगर फ्री टाइम होता है तो भी फ़ोन पे लगे रहते हैं, everything is on the phone. So as a result ये लाइफस्टाइल डिसीज़ जो आगे जाके डायबिटीज़ का रूप भी ले सकती हैं और बीच में इनफर्टिलिटी का। So I think parents have to be sure कि कितना बच्चा सोशल मीडिया में एक्टिव एक्टिव रहे, कितना फ़ोन पे रहे और कितना you know at least चले फिरे, घर की चीज़ों में पार्टिसिपेट करे, कुछ एक्सरसाइज करे। It has to be a wholesome development for the child. ये नहीं है कि एक ही तरफा बस पढ़ाई पढ़ाई करना है।
आपने बात की सिस्ट की, मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है, जिसको आम भाषा में हम पीरियड्स कहते हैं, वो मेरे ख्याल से मेडिकल टर्म में 28 डेज़ की होती है, लेकिन आजकल अमूमन देखा गया है कि आगे पीछे हो जाती है, तो उससे क्या घबराने की ज़रूरत है या फिर डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए?
uh, वही जो मैं पीसीओएस बोलते हैं या पीसीओडी बोलते हैं या polycystic ovarian disease, it's all one. और इसमें पेशेंट हमारे पास आते हैं जी मेडिसिन दे दो, ठीक कर दो, तो हम टेस्ट करके देखते हैं जितनी खराबी आ रही है टेस्ट में उतना उनको चेंजेस लाने की ज़रूरत है। और otherwise medicine help initial phase में एटलीस्ट, और धीरे धीरे वो अपना चेंज कर लें तो। पर समटाइम्स हमारे पास कंडीशन वो आती है कि जो है हम बहुत ज़्यादा नहीं कर पाते हैं, तो जैसे वो कहावत है ना, stitch in time saves nine, तो अर्लियर द बेटर. तो जैसे ही बच्चे होते हैं ना नाइन्थ टेंथ में, तभी उन्हें ध्यान रखना है कि बच्चे का वेट कितना है, एक्टिविटी कितनी है, ज़रूरत हो तो हमारे से कंसल्ट करें, तो you know we can prevent most of the things. और जब अल्ट्रासाउंड में सिस्ट दिखती हैं कि छोटे छोटे सिस्ट हैं, पेशेंट घबरा जाते हैं, पेरेंट्स, सिस्ट है डॉक्टर साहब, सिस्ट है, क्या करना है। बट उसको हमें डिफ्रेंशिएट करना है कि जो दूसरी एबनॉर्मल सिस्ट होती हैं, ट्यूमर वाले सिस्ट की, वो तो नहीं है। वो है तो हमें, बिकॉज ऐसा नहीं कि किसी कोई भी एज कैंसर से बची हुई है या ट्यूमर से बची हुई है सर्जरी से, इवन यंग लड़कियों में हम देखते हैं एनीथिंग कैन बी देयर. जबकि कॉमनेस्ट तो पीसीओडी है, पर रेयरली डर्मॉइड सिस्ट हो सकती है विच नीड सर्जरी। कभी कभी टॉर्शन ऑफ द सिस्ट हो जाती है, सीवियर पेन होता है, एकदम से ओवरी के साथ सिस्ट के साथ घूम गई, तो उसमें इमरजेंसी सर्जरीज भी होती हैं। या एंडोमेट्रियोटिक सिस्ट होती है, एंडोमेट्रियोसिस भी एक डिसीज़ है जो इस स्टेज पे काफ़ी कॉमन होती है और पीरियड्स बहुत पेनफुल होते हैं, बहुत ज़्यादा, और धीरे धीरे ओवर द ईयर्स वो और ज़्यादा पेनफुल होते जाते हैं। सो, जब हमारे पास पेशेंट आता है, आजकल इमेजिंग बहुत अच्छी है, अल्ट्रासाउंड है, एमआरआई है, तो हम डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं इनमें। And ultrasound, MRI, they are safe even for a young girl, तो डरने की ज़रूरत नहीं है कि जी टेस्ट करा रहे हैं, these are not rays और एनीथिंग। और फिर हम देख लेते हैं क्या चीज़ सेफ़ है और किस चीज़ की सर्जरी करनी है, and that you have to leave it to us, और हम जो बेस्ट होगा पेशेंट के लिए करेंगे। And the best part is आजकल जो लेप्रोस्कोपी और रोबोटिक का ज़माना है, इसमें almost hundred percent can be managed by minimally invasive, जो की होल सर्जरी बोलते हैं, छोटे छोटे स्टिच के द्वारा बड़े बड़े ट्यूमर्स निकाल देते हैं, बड़ी बड़ी डिसीज़ निकाल देते हैं। एक तरीका होता है, हम एंडो बैग में डालते हैं ताकि स्पिल फ्री हो, अंदर स्पिल ना हो, और उस तरह से चीज़ें कर लेते हैं। सो, अगर सर्जरी करानी भी पड़ती तो यंग में हम भी we are sensitive towards child's age, चाहे वो चौदह साल की हो, बारह साल वालों पे, ग्यारह साल वालों पे, हमने सब पे सर्जरीज कर रखी है जहाँ ज़रूरत होता है, तो हम भी उनके इमोशंस का भी ध्यान देखते हैं, पेन फ्री हो जितना हो सकता है, और आगे का भी कि उनकी फर्टिलिटी अच्छी रहे, आगे का रिप्रोडक्टिव करियर में प्रॉब्लम ना आए। सो आई थिंक डॉक्टर पे फेथ करके जहाँ ज़रूरत हो वहाँ दिखा देना चाहिए और ट्रीटमेंट करवा लेना चाहिए।
मैम, शादी से पहले आजकल अमूमन ये समस्याएँ देखने को मिल रही हैं, इसके पीछे क्या वजह मानती हैं?
और शादी के पहले एक तो शादी थोड़ा लेट हो रही है, थर्टी के आसपास हो गई जो पहले पच्चीस से पहले हुआ करती थी, तो उनकी जो भी है चीज़ें बढ़ जाती हैं जो उनका लाइफस्टाइल वगैरह है। जो फर्टिलिटी के लिए तो बेस्ट पीरियड है ट्वेंटी टू से लेके थर्टी एज तक, और जब शादी बाद में हो रही है तो अच्छा फिर जैसे ही शादी हुई थर्टी टू पे थर्टी थ्री पे and then they get worried कि बच्चा नहीं हो रहा, बच्चा नहीं हो रहा, और फिर वो आईवीएफ पे चले जाते हैं। Plus everybody almost all the girls are working, work के साथ उनके ऊपर डबल प्रेशर हो जाता है, घर का भी बाहर का भी, जबकि आजकल हस्बैंड्स काफ़ी कोऑपरेटिव हैं। That's a good thing, that is development that we are observing now. पर फिर भी जब दोनों काम होते हैं तो उनको समय भी नहीं मिलता है कि बच्चा का प्लान करें, डर लगता है कि बच्चों को हम पालेंगे कैसे। सो, उस तरह से करते करते थोड़ा लेट हो जाते हैं and then they go for IVF. फिर जब पीसीओएस वगैरह होती है, एक दो साइकिल ट्राई करते हैं मेडिसिन से, भाई पेशेंस की तो कमी है ही है, and then they go for IVF.
Ma'am, आपने शादी की बात की, आजकल लेट शादियाँ हो रही हैं, क्या आप मानती हैं कि विदाउट प्रिकॉशन अगर वो बच्चे के लिए ट्राई कर रहे हैं, कंसीव नहीं होता है एक साल, तो कब डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए?
That depends upon the age of the patient and any coexisting disease. Suppose बिल्कुल नॉर्मल साइकिल है, नॉर्मल वेट है, कोई पीसीओडी वगैरह नहीं है, लड़की ठीक ठाक है, और तो फिर आप आराम से एक साल देख सकते हैं, और एज भी ठीक ठाक है, लाइक इस लेस देन थर्टी। पर अगर हमारे पास कोई लड़की आए, पेशेंट आए who is about thirty four years, thirty five के बाद फर्टिलिटी काफ़ी डाउन हो जाती है, तो उन लोगों को तो हम ट्रीटमेंट जल्दी स्टार्ट करने की सलाह देते हैं। हाँ, एक और चीज़ होती है, प्री कंसेप्शनल काउंसलिंग ज़रूर करानी चाहिए। उसमें हम हीमोग्लोबिन वगैरह देखते हैं कि जनरल कंडीशन कैसी है, एक अल्ट्रासाउंड करा लेते हैं कि कोई ग्रॉस डिसीज़ तो नहीं, हिस्ट्री ले लेते हैं कोई फैमिली हिस्ट्री और डायबिटीज़ वगैरह की, शुगर, थैलेसीमिया, इस टाइप के बेसिक टेस्ट करा लेते हैं कि we don't have surprise during pregnancy, कोई ट्यूमर वगैरह कुछ और है, बड़े फाइब्रॉइड्स हैं, बिकॉज सडनली पेशेंट प्रेग्नेंट होके आती है और जब हम ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते हैं। सो, कोई ग्रॉस चीज़ है which has to be handled before, तो वो पहले कर दी जाती है। तो एक प्री कंसेप्शनल काउंसलिंग का काफ़ी रोल है। सो सपोज़ uh, कोई यंग लड़की भी आती है, एक साल हो गया नहीं शाद नहीं उसके प्रेगनेंसी हुई, तो बेसिक टेस्ट कर लेते हैं। हस्बैंड का तो एक ही टेस्ट होता है, सीमेन एनालिसिस, वो ज़रूर करा लेना चाहिए ताकि कोई विटामिन्स वगैरह देने हो we can give him and that will help. और फीमेल्स का एक तरह का चेकअप हो जाता है, अगर हमें कोई प्रॉब्लम नहीं लगती है तो we tell them to try on their own for further six months. फिर भी नहीं होता तो we are there to help definitely.
आपने मैम सिस्ट की बात की, कई बार सिस्ट क्या होता है कि पता चल गया, ऑपरेट करा दिया, और आजकल सिस्ट ऐसी बीमारी हो गई है कि दोबारा से फिर से डेवलप होने के चांसेस रहते हैं, तो उस केस में किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि दोबारा से सिस्ट ना हो? और कई बार प्रेगनेंसी के समय पता चलता है कि सिस्ट है, फिर क्या किया जाए?
I think that's that's very nice question और सब लोग काफ़ी डरते हैं उस चीज़ से। सो, जब सिस्ट होती है तो पेशेंट को ये लगता है कि दोबारा बनेगी। सबसे पहले तो सिस्ट दो प्रकार की होती हैं। एक तो फंक्शनल सिस्ट जो हर महीने एग बनता है उसको भी सिस्ट बोल देते हैं और फिर वो रिलीज़ करता है और उसका जो बेस रह जाता है कॉर्पस ल्यूटियम वो भी एक सिस्ट की तरह लगता है। So the best time to see whether the cyst is there or not is soon after the periods. जैसे पाँचवें छठे दिन पीरियड ख़त्म होता है, so that is the time to do the ultrasound. मतलब उस टाइम क्लीन होता है, that is the best time. और तो ये वाली सिस्ट तो बार बार आएंगे because they are normal cyst, वो तो नॉर्मल ओव्यूलेशन साइकिल है लड़की का। और दूसरी जो सिस्ट होती हैं that depends कि क्या सिस्ट है। Suppose it is a dermoid cyst तो 99.9% दोबारा नहीं आएगी once we removed it carefully. पर suppose it's a mucinous cystadenoma तो हम पेशेंट को पहले बोल के चलते हैं कि इसमें मोस्टली सिस्ट में हम ओवरी रिटेन कर लेते हैं, अबाउट 70-80% ओवरी बच जाती है, we don't have to remove the ovary. पर अगर हमें लगता है मल्टीपल सिस्ट है, ओवरी हार्डली बची है, तो पेशेंट को पहले बताते हैं कि what is best for her, should we remove the ovary और should we remove just the cyst. उसको हम सिस्टेक्टमी बोलते हैं और इसको ऊफरेक्टमी बोलते हैं। सो पेशेंट से काउंसलिंग करते हैं and then we decide what is best. Suppose patient की ऑलरेडी एक ओवरी निकली हुई है तो दूसरी साइड कंजर्वेटिव सर्जरी करेंगे ही। Then endometriotic cyst जो होती है वो दोबारा आएगी ही आएगी। That is one disease world over, कहीं पे भी आप सिस्ट निकाल दें तो भी डिसीज़ because पूरे पेल्विस में फैली होती है। So we can never, nobody should promise कि हम पूरी डिसीज़ निकाल देंगे। सो it depends upon क्या सिस्ट है।
मैम अगर एक ओवरी को निकाल दिया जाता है तो फिर कितने चांसेस रह जाते हैं प्रेगनेंसी?
एक ओवरी निकाल के तो लगभग पूरे ही चांसेस है, ऐसी कोई बात नहीं। अगर और कोई डिफेक्ट नहीं है पेल्विस में, जैसे एंडोमेट्रियोसिस हो तो फिर प्रॉब्लम है, बाकी में तो यूजुअली ठीक रहता है, but still we try to preserve the other ovary also. जैसे डर्मोइड सिस्ट मैंने बताई काफ़ी कॉमन है यंग गर्ल्स में, तो उसको निकालते हैं तो ऑलमोस्ट पूरी ओवरी दूसरी भी बचा देते हैं। So let's keep the things as normal and as natural as possible.
आपने आईवीएफ की बात की मैम, क्या सही समय है आईवीएफ पे जाने के लिए? दोनों ट्यूब होते हैं, कई बार ब्लॉकेज दिखाई देता है, तो क्या सही समय है?
आईवीएफ में अगर एब्सोल्यूट फैक्टर है, जैसे किसी को ट्यूबरकुलोसिस हुई है और उसके कारण ट्यूब्स ब्लॉक हैं, तो वो नहीं खुलती हैं। फिर हम मैकेनिकली भी कोशिश करें, like you know we have one method hysteroscopic tubal cannulation, पर वो इस केस में यूजुअली सक्सेसफुल नहीं होता। म्यूकस प्लग है, फिब्रिन है, जो एचएसजी एक होता है हिस्टेरोसेल्पिंगोग्राम, एक्सरे होता है जिसको कलर्ड एक्सरे भी बोला जाता है, तो वो ट्यूब ना अंदर की तरफ से ब्लॉक आती है तो उसको हम खोल सकते हैं। यूट्रस के अंदर दो पार्टीशंस हैं, उसको हम ठीक कर सकते हैं। So there are many things जो करेक्टेबल होती हैं, पर ये जो है जो सीवियर इन्फेक्शन के कारण ट्यूब्स गई हों उनको कुछ नहीं कर सकते। तो this is something like main road अगर बिल्कुल ब्लॉक है कि आपके पास जाने का कोई रास्ता नहीं तो आपको बाईपास लेना है, तो आईवीएफ का काम वो रहता है। और बाकी होते हैं कि अगर फीमेल का एग नहीं बन पा रहा है ठीक से, then also we have to do. और किसी के बर्थ से, बाय बर्थ से यूट्रस ही नहीं है, वजाइना नहीं है, तो वजाइना तो हम बना देते हैं, so that you know at least sexual activity उसकी ठीक रहे, बट यूट्रस को ग्रो नहीं कर सकते। इंडिया में यूट्राइन ट्रांसप्लांट भी हो रहे हैं, but that is very rare and that's a difficult option. तो उसकी जगह जो है सरोगेसी के ऑप्शंस होते हैं, वो भी एक आईवीएफ का ही एडवांस पार्ट है you can say. और किसी के अपने एग्स नहीं बन रहे हैं, थर्टी फाइव से ज़्यादा एज हो गई है, काफ़ी ट्राई किया इंजेक्शन से, बस नॉट हैपनिंग, तो डोनर एग भी लिया जाता है।
कितने परसेंट मैम आजकल सफल है ये आईवीएफ?
आईवीएफ के तो अच्छी सक्सेस है आजकल। Younger the patient better success rate. Younger patient में तो हमें सिक्सटी परसेंट तक भी मिल जाता है एंड uh, आगे की एज में forty percent you can say.
Ma'am आप काफ़ी एक्सपीरियंस्ड भी हैं और सीनियर भी हैं मैम। पहले हमारे यहाँ एक बड़ा र्यूमर था, अब उस पर थोड़ा सा गौर फरमाइए कि लोग कहते थे बड़े बुज़ुर्ग के हमें ऑपरेशन नहीं कराना चाहिए प्रेगनेंसी जब होती है, नॉर्मल बेबी के लिए ही ट्राई करना चाहिए। लेकिन आजकल लड़कियों की बात करें, महिलाओं की बात करें, कुछ फिगर को रिलेटेड कई सारे कंसर्न देखे गए हैं जो ऑपरेशन डॉक्टर अगर मना करता है फिर भी वो ऑप्ट करते कि नहीं हमें ऑपरेशन कराना है, तो ये कितना सही है?
आई थिंक नेचुरल चीज़ तो नेचुरल है, we must go for normal delivery. अभी सुबह एक नॉर्मल डिलीवरी हुई है। सिजेरियन देखो, एक तो एब्सोल्यूट इंडिकेशन होता है कि सिजेरियन ही होना है, जहाँ पे हमें लगता है कि बच्चा हैवी है, उल्टा है, आड़ा है बच्चा, ऐसे केस में तो होना ही होना है सिजेरियन। या बच्चे में ब्लड सप्लाई नहीं जा रही, उसको अंदर डिस्ट्रेस हो रहा है, then we have to do. और ये है कि पेशेंट जो अपनी मर्ज़ी से करा लेते हैं, पेन फिगर में फ़र्क नहीं पड़ता है, लोअर पार्ट्स में भी फ़र्क नहीं पड़ता है, बिकॉज कट दे के उसको वापस वैसे स्टिच कर दिया जाता है। दी ओनली डिफरेंस इज़ पहले के ज़माने में से if you talk about twenty five to thirty years back, तब नॉर्मल डिलीवरी पे इतना ज़्यादा ज़ोर था कि चाहे बच्चे के दिमाग पे भी थोड़ा असर पड़ जाता है, बच्चा नर्सरी में रह जाता कई कई दिन और पेशेंट के भी सब पार्ट्स वगैरह लूज़ हो जाते।
ज़रूरत से ज़्यादा थोड़ा बहुत तो फ़र्क होता है बट नॉट सो मच। तो वो जो डिफ़िकल्ट नॉर्मल डिलीवरीज हैं they should not be done. So modern obstetrics says we should not put difficult forceps, we should not do difficult deliveries. तो वहाँ पे हमें कट शॉर्ट करके सिजेरियन कर देना चाहिए। और इसके लिए काउंसलिंग तभी शुरू होती है जब पेशेंट हमारे पास ड्यूरिंग प्रेगनेंसी आती है कि लेबर पेन्स होते हैं पर ultimately recovery is little better with normal delivery. पर सिजेरियन से इतना भी नहीं डरना चाहिए कि जो मर्जी हो जाए कि नहीं जी हमने सिजेरियन नहीं कराना, वो गलत है। जहाँ पे बच्चे के लिए या माँ के लिए बहुत ज़रूरी हो we should go for caesarean.
Ma'am, आजकल खान पान की आपने बात की, लड़कियों में भी देखा गया है आजकल स्ट्रेस की बात करें, अल्कोहल, स्मोकिंग, ये अब आम बात हो गई है। ये कितना हानिकारक होता है फर्टिलिटी की अगर बात करें महिलाओं में?
आई थिंक uh, जितने भी मॉडर्न बच्चे हैं काफ़ी समझदार भी हैं। जैसे ही वो प्रेगनेंसी uh, करने पे आता है तो लड़का लड़की दोनों थोड़े समझदार हो जाते हैं and they start keeping away from alcohol and smoking. So because उनको भी पता है कि बच्चे के लिए बच्चा होने में प्रॉब्लम है and once the patient gets pregnant passive smoking भी अफेक्ट करती है, अल्कोहल भी अफेक्ट करता है, so they all stop it. और कोई हमसे पूछता है तो फिर हम तो बताते ही हैं, डाइटिशियन को एक रेफरेंस दिया जाता है, वो भी पूछते हैं। सो ड्रग्स वगैरह ये सब सबको पता है कि नहीं लेना है, या तो ये करना है और या फिर बच्चा करना है। बच्चा करना है तो they all stop it.
Ma'am, अब एक आखिरी सवाल, क्या मैसेज देना चाहेंगी यंग बच्चों को जो आजकल स्ट्रेस भी है, खान पान गड़बड़ाया हुआ, बड़े शहरों में आप देख ही रहे हैं किस तरीके से सब्जियों की अगर बात करें और भी खाने पीने की चीज़ों की बात करें, वो कहीं ना कहीं परेशानियां देता है जब हम फर्टिलिटी की बात करते हैं, प्रेगनेंसी की बात करते हैं।
Live I think main चीज़ है they must live a healthy lifestyle, junk food कम से कम, a balance diet goes a long way, आपको लंबा लाइफ देगी, डिसीज़ फ्री लाइफ देगी और ओबेसिटी होने से बचाएगी। Obesity is the biggest disease now जो डायबिटीज़ को, हाइपरटेंशन को, इन सब चीज़ों को जन्म देती है। और pregnancy is a very delicate thing, तो ये तभी प्रेगनेंसी ठहरेगी अगर आप ठीक ठाक होंगे। तो एक हेल्दी लाइफ होगा तो प्रेगनेंसी होगी और वो ठीक ठाक चलेगी।
बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मैम। कैमरा पर्सन चंदन के साथ दिल्ली से हृदय यादव, न्यूज़ पॉइंट।